नमस्कार, मैं देवेश Aludecor की तरफ से आज के इस नए सेशन में आपका स्वागत करता हूँ। आज का ये सेशन Aludecor की एक नई Product रेंज Aludecor Systems के ऊपर है। Aludecor Systems ventilated pressure equalised facade technology पर बेस्ड है। यहाँ दो चीज़ें, प्रेशर इक्वलाइज्ड और वेंटिलेटेड फसाड। पहले हम ये समझेंगे वेंटिलेटेड फसाड क्या होता है, फिर प्रेशर इक्वलाइज इस वेंटिलेटेड फसाड को हम कैसे करते हैं उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। शुरुआत में हम अपने जो नॉर्मल Cladding सिस्टम है, जिसे हम ट्रे सिस्टम से डेड वॉल के ऊपर Cladding करते हैं ACP का, बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं। यूजुअली हम करते क्या हैं, ACP की ट्रे बनाते हैं और उसे चैनल्स के ऊपर एल क्लीट के थ्रू फिक्स कर देते हैं। जितने हमारे एक्सपांशन जॉइंट्स हैं और जो भी गैप्स हैं उसे हम सिलिकॉन सीलेंट से बंद कर देते हैं ताकि हवा और पानी हमारे Building को छू ना सके। इससे हमारी Building की लाइफ बढ़ती है। लेकिन एक एयर गैप है जो कि हमारे ACP के ट्रे और Building के बीच में है। ये जो हवा अटकी हुई है जो कि बाहर नहीं आ सकती है क्योंकि हमने सिलिकॉन सीलेंट से इसके आने जाने का रास्ता ब्लॉक कर दिया है, ये गर्म होते रहेगी गर्मी के दिनों में और ठंडी के दिनों में ये ठंडी होती रहेगी। अगर मैं गर्मी के दिनों की बात करूं तो हमारे Building का टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर से हमेशा 2 से 5 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा रहेगा, जिसके कारण हमें ज़्यादा एनर्जी का इस्तेमाल करना पड़ेगा अपने Building को ठंडा करने के लिए और ज़्यादा समय तक भी। उसका कारण ये है, हवा उतनी जल्दी नहीं ठंडी होगी जितना हमारे रात के समय बाहर का टेम्परेचर ठंडा हो जाता है। हवा धीरे-धीरे ठंडी होगी क्योंकि अभी भी हम गर्म हवा को बाहर जाने का रास्ता नहीं दे पा रहे हैं।
जिसके कारण हमारी Building एक लंबे समय तक के लिए गर्म हो जाती है। वेंटिलेटेड फसाड में यही एक एडवांटेज हमें बहुत बड़ा मिल जाता है कि हमारे पास एयर गैप्स होते हैं, जिसके थ्रू जो हवा बीच में है, आपके Cladding और Building के बीच में जो हवा है, वो बाहर सर्कुलेट कर सके, जिसके कारण आपकी Building दो से पाँच डिग्री सेल्सियस ठंडी रहती है और हमें कम एनर्जी का यूटिलाइजेशन करना पड़ता है रूम टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए। और जैसे जैसे रात होने लगती है और बाहर का टेम्परेचर ठंडा होने लगता है, वैसे वैसे हमारी Building और ज़्यादा ठंडी होने चलती है, जो कि हमारे कन्वेंशनल सिस्टम में नहीं हो रहा था। तो पहला बेनिफिट तो हमें मिल गया कि एक इंसुलेशन क्रिएट हो गया एयर का, और ये ऐसा इंसुलेशन क्रिएट हुआ है जो कि एयर फ्लो के कारण क्रिएट हुआ है और हमारी Building ठंडी है। दूसरा एडवांटेज, ये जो एयर है, ये जो एयर हमारे Cladding और Building के बीच में है, इसके कारण बाहर की जो भी नॉइजेज हैं वो हमारे Building के अंदर कम आएँगी। और तीसरा एडवांटेज कि वेंटिलेटेड फसाड तो हमने किया ही, साथ में इसे प्रेशर इक्वलाइज भी किया ताकि पानी अंदर ना जा पाए, पानी हमारी Building को नहीं छुए। और जैसे ही हमारा Building बिना पानी के कांटेक्ट में आता, पानी के कांटेक्ट में अगर नहीं आता है तो उसकी लाइफ बढ़ जाती है। लेकिन सबसे पहली चीज़ है कि हमें इस वेंटिलेटेड फसाड सिस्टम को प्रेशर इक्वलाइज्ड बनाना है। वो हम कैसे बनाते हैं? पहला चीज़ है, हमारा जो Cladding हम कर रहे हैं वो हम कंपार्टमेंट्स में करते हैं। हमारा एक ACP का पैनल एक कंपार्टमेंट हो जाता है। इस कंपार्टमेंट में एयर सर्कुलेट करनी चाहिए। दूसरी चीज़, जो वेंट्स हैं या जो गैप्स हैं जिनके थ्रू हवा बाहर आ रही है, वो प्रॉपरली डिजाइंड होने चाहिए ताकि जो अंदर का एयर प्रेशर है और जो बाहर का एयर प्रेशर है वो इक्वल रहे या अंदर का प्रेशर हल्का सा ज़्यादा रहे, ताकि बाहर से हवा के साथ जो बारिश का पानी अंदर आ सकता है वो बिल्कुल ही ना आए, जिसके कारण हमारा स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी मेंटेन्ड रहेगी। तो हमने किया क्या प्रेशर इक्वलाइज करके? वाटर की पेनिट्रेशन रोक दी, एयर सर्कुलेशन बढ़ा दी और Building को एक ज़्यादा लाइफ टाइम दे दिया। एक और एडवांटेज जो कि बहुत बड़ा है वो है इस पूरे सिस्टम में सिलिकॉन का इस्तेमाल नहीं हो रहा है। ये आपके लिए एक कॉस्ट बेनिफिट भी है और दूसरा एस्थेटिकली भी आपके लिए एक बेनिफिट है कि सिलिकॉन जो हम यूजुअली यूज करते हैं वेदर सिलिकॉन, उसमें एक ऑयल रहता है जो आपके सरफेस के ऊपर आ जाता है, जिसके कारण बारिश के पानी से आपका Cladding ठीक से साफ नहीं हो पाता है, उस पर डर्ट जमी हुई रह जाती है, पोल्यूशन जमा हुआ रह जाता है और हल्के हल्के काले से दाग आपको दिखाई देने लग जाते हैं कुछ ही दिनों में। तो हमारा क्लीनिंग एंड मेंटेनेंस का भी काम बहुत कम हो जाता है कि बारिश के पानी से ही हमारा पूरा Cladding सिस्टम साफ हो गया और एस्थेटिकली भी हमें वो काली काली लाइनें या फसाड से हम बहुत ज़्यादा मैच कराने की भी कोशिश करते हैं, लेकिन हमें एग्जैक्ट मैच का सिलिकॉन नहीं मिल पाता है, तो वो एक अलग सी लाइन हमें दिखाई दे ही जाती है एक्सपेंशन जॉइंट में। वो अब हमें एक एडवांटेज मिल जाता है कि एस्थेटिकली अब हमारा सिस्टम थोड़ा ज़्यादा खूबसूरत भी दिखेगा। अब हम बात करेंगे हमारे male female rain screen system, जो कि Aludecor का सिस्टम है। ये वेंटिलेटेड कैसे है और ये पानी को अंदर कैसे नहीं जाने दे रहा है। तो अगर हम हॉरिजॉन्टल सेक्शन देखें तो दो ACPs के बीच में, जो कि पाँच नंबर से डेजिग्नेट किया गया है, अगर हम दो ACP के ट्रे के बीच में देखें तो एक एक्सपेंशन जॉइंट है।
और हमारे पीछे के Cladding जो कि पॉइंट नंबर फोर से एल्यूमिनियम प्रोफाइल थ्री वन टू और हमारे ACP के बीच में एक एयर वेंट है जो कि मैंने रेड से आपको मार्क किया हुआ है। ये गैप के थ्रू जो हवा हमारे कंपार्टमेंट में एक ACP के ट्रे के कंपार्टमेंट के बीच में है, वो बाहर आ सकती है। दूसरी चीज़ है कि अगर पानी अंदर आने का कोशिश करेगा तो पीछे में एक ड्रेनेज सिस्टम बनाया हुआ है हमारे इसी सिस्टम में, उसके थ्रू पानी पूरा का पूरा नीचे चला आएगा। अगर थोड़ा बहुत पानी हमारे इस एयर वेंट के बीच में भी आता है तो वो Building को टच नहीं करेगा, पहली चीज। दूसरी चीज, क्योंकि एयर फ्लो कंटिन्यूअस है तो कन्वेंशन के कारण, एयर कन्वेंशन के कारण या हीट कन्वेंशन के कारण हमारा पानी जो है वो एवापोरेट या कंडेंस कर जाएगा, ठंडी में कंडेंस करेगा और गर्मी में एवापोरेट कर जाएगा। तो हमारे Building के पास तो पानी कभी पहुंचेगा ही नहीं। तो हमने अपनी Building को पानी से भी बचा लिया। दूसरी चीज, हमने एयर वेंट उतना ही रखा जिसके कारण हमारा प्रेशर इक्वलाइज्ड है। हमारा बाहर से जो भी प्रेशर से पानी अंदर आने का कोशिश कर रहा है हवा के साथ, उतना ही प्रेशर का एयर फ्लो इस वेंट के थ्रू बाहर की तरफ आएगा जो कि उसे ब्लॉक करेगा। तो हमने एयर वेंट भी उसी तरीके से Design किया है, अपना ड्रेनेज सिस्टम भी उसी तरीके से Design किया है ताकि ये वेंटिलेटेड प्रेशर इक्वलाइज्ड कंप्लीटली रहे। अगर मैं हॉरिजॉन्टल सेक्शन की बात करूं तो ये एक इंटरलॉकिंग सिस्टम है और वर्टिकली जो हमारी लाइन चल रही है वो इंटरलॉक होते जाएगी बहुत आसानी से, जिससे हमारा समय भी बचेगा। दूसरी चीज कि ये फुली कंसील्ड जॉइंट रहता है एल्यूमिनियम के थ्रू, तो यहाँ से पानी बिल्कुल ही अंदर नहीं जाएगा और जो हमारा ड्रेनेज बना हुआ है उससे ये पानी, उसके थ्रू ये पानी नीचे आ जाएगा। ये पांच बेनिफिट्स जो कि हमने डिस्कस किए अभी पहले भी कि वेंटिलेटेड फसाड और प्रेशर इक्वलाइज्ड होने के कारण हमारे Male Female Rainscreen से हमें मिलते हैं, वो है मॉइस्चर का मैनेजमेंट, मेंटेनेंस कम हो जाएगा क्योंकि ऑटोमेटिकली क्लीन होते रहेगा रेन के थ्रू, टेम्परेचर बैरियर क्रिएट होगा तो एनर्जी कम इस्तेमाल होगी, सीलेंट नहीं होगा तो वो दाग नहीं बनेंगे हमारे ACP के ऊपर और Aesthetically हमारा पूरा का पूरा सिस्टम जो है सुंदर दिखेगा। ये कुछ हमारे अभी के प्रोजेक्ट्स हैं जो हमने अभी किए हैं। एक पैंटलून का प्रोजेक्ट है, दूसरा होंडा के शोरूम्स, तीसरे किया मोटर्स के शोरूम्स, चौथा टाटा हिटाची के शोरूम्स। ऐसे करके हमने काफ़ी सारे Building के भी प्रोजेक्ट्स किए हैं। एग्जाम्पल्स हमारे पास काफ़ी हो चुके हैं। में अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो हमें info at Aludecor dot com पर कांटेक्ट ज़रूर करिए और घर पे रहें, सुरक्षित रहें। मैं फिर से आपसे मिलूँगा हमारे अगले सेशन में। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.